Hello friends, interesting facts में आपका स्वागत है। दोस्तों थोड़ी देर पहले एक न्यूज़ मिली दोस्तों, सोचा आप तक पहुंचा था। एक्चुअली ये न्यूज़ है यूरोप में डेटा सेंटर बनने वाला है दोस्तों। जैसे कि उन्होंने वादा किया था हर कंट्री में लोकल डेटा सेंटर बनाएंगे करके, तो उस पर एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आई दोस्तों। इस पर इंडिया का भी नाम लिया गया है और इंडिया के लिए भी जवाब दिया गया है, सोचा ये आप तक पहुँचा देता हूँ करके। तो चलो फ्रेंड चलते हैं इसके डिटेल्स पे। दोस्तों एक्चुअली ये न्यूज़ जिस पे जमा करते हैं मैं आपको बता नहीं सकता दोस्तों, मेरे ऊपर ज़्यादा दबाव है। मैं आज के बाद कोई साइट का नाम भी नहीं बताऊंगा, चैनल का नाम भी, न्यूज़ चैनल नाम भी बता नहीं सकता दोस्तों। जो भी है न्यूज़ मैं आप तक पहुंचा दूंगा, जो फोटो भी डालूंगा ज़्यादातर न्यूज़ का चैनल का नाम जो होता है, नेम जो होता है, उसको कट करके डालना मजबूरन मेरे लिए पड़ेगा दोस्तों। जितना हो सकता है उतना डाल भी देता हूँ, आप चाहे तो गूगल भी करके आपकी मर्जी दोस्तों सर्च कर सकती हो। उससे पहले एक और चीज़ है दोस्तों, हमारे एक फैमिली मेम्बर ने ये कहा था, भैया हम लोग डायरेक्ट गूगल सर्च करके देख लेंगे, आपकी न्यूज़ क्यों देखें। भैया मैं कभी आप लोगों से ज़बरदस्ती नहीं किया, नहीं ना तो कभी आप लोगों को ज़बरदस्ती सब्सक्राइब करने के लिए मैं एक्चुअली कहता ही नहीं भैया, सब्सक्राइब करने के लिए भी ना कहता हूँ, ना तो लाइक करने के लिए कहता हूँ, बाकी आपकी मर्जी भैया। तो चलो फ्रेंड्स चलते हैं इसके डिटेल पर। दोस्तों इसमें छह डिफरेंट पॉइंट निकाला दोस्तों, सोचा है आप तक पहुंचा देता हूं करके। पहला पॉइंट ये है दोस्तों, फर्स्ट डेटा सेंटर यूरोप में बनने वाला है दोस्तों, यूरोप कॉन्टिनेंट में। इसमें एक कंट्री चुनी गई है, सारे का सारा आपको डिटेल एक्सप्लेन करता हूँ। तो first step to separate and make local data centres in country wise. अब इधर पर इन्होंने ये भी कहा दोस्तों, जैसे कि हम लोग वादा किए थे सारे के सारे जो भी कंट्रीज हैं इसका लोकल डेटा सेंटर वही कंट्री में बिल्ड करेंगे। तो ये हमारा पहला स्टेप है, हम लोग पहले यूरोप से शुरू करेंगे क्योंकि यूरोप भी बहुत ही बड़ा मार्केट हमारे लिए करके इन्होंने कहा है दोस्तों। तो दूसरा पॉइंट था। तीसरा पॉइंट एक और है दोस्तों, cost of data centre in, अब समझो उन्होंने एक और चीज़ बहुत बड़ी चीज़ कही है, ये डेटा सेंटर जो है यूरोप के आयरलैंड में बनेगा, जो डबलिन है आयरलैंड, उस जगह पे बनेगा। सारे सारे के सारे यूरोप का जो भी लोकल डेटा है आयरलैंड में सेव करेंगे हम लोग करके उनका कहना है दोस्तों। और उन्होंने एक और भी चीज़ कही है, जो आयरलैंड में डेटा सेंटर बना रहे हैं उसका कॉस्ट उनके लिए रहेगा 420 मिलियन यूरोस, मतलब यूरोपियन अमाउंट में। जो यूरोस होता है यूरोपियन को जमा करता है, यूरोपियन अमाउंट को जमा करता है। फिर एक और चीज़ उन्होंने इधर पे ये कही है कि 500 मिलियन यूएस डॉलर का बजट है टोटली, समझो 500 मिलियन यूएस डॉलर्स का डेटा सेंटर रहेगा, हम लोग ये आयरलैंड में बनाएंगे करके उनका कहना है दोस्तों। चौथा पॉइंट एक और दोस्तों, Europe users data store by 2022। अब उन्होंने एक और चीज़ इधर पे ये कही है दोस्तों, 2022 से पहले ये डेटा सेंटर तैयार हो जाएगा और हम लोग उधर पे उनका डेटा सेव करना चालू कर देंगे यूरोप में करके, इनका पहला डेटा सेंटर का वादा है दोस्तों। तो पांचवा एक और दोस्तों, ये चीज़ इन्होंने इसलिए किया है करके कहा है कि हम लोग टोटली चाइना से हटा देंगे, हमारा रिश्ता जो भी हटा देंगे, जिस जगह पे टिकटॉक चलता है उधर पे ही सारे का सारा टिकटॉक का रिलेशन रहेगा, बाहर जाने नहीं देंगे करके इनका वादा है दोस्तों। हमारे लिए इतना दबाव डाल रहे हो हमारे ऊपर, तो हम लोगों ने ये डिसीजन इसलिए लिया है करके। अब टोटली चाइना से हम लोग वास्ता नहीं रखेंगे, खत्म करते जाएंगे थोड़ा थोड़ा करके करके इनका कहना है दोस्तों। एक और पॉइंट है दोस्तों इधर पे, जैसे कि मैं कहा था इंडिया का जो डेटा सेंटर है ये कहाँ पे बना रहे हो करके जब इनसे पूछा गया तो एक इंटरव्यू में, भैया जी आपने जो कहा था सर्च कर लूंगा देख लूंगा करके, ये चीज़ सर्च करके देखो भैया जी, जो इंडिया की न्यूज़ मैं दे रहा हूँ ये चीज़ आप सर्च करके दिखाओ भैया जी मेरे को, तो मैं भी आपके आपको हेल्प करूंगा, जो भी है आपके हर चीज़ का जवाब मैं देने के लिए तैयार हूं, आप ये सर्च करके दिखा दो मेरे लिए। तो इंडिया का डेटा सेंटर कहाँ पे बनाया जाएगा करके एक स्पोक्स पर्सन से, टिकटॉक स्पोक्स पर्सन से पूछा गया। ये इंटरव्यू के बाद जब मीडिया वालों ने इधर पे ये कहा गया कि पहले इंडिया का बैन हटना हमारे लिए ज़रूरी है, उसके बाद हम लोग इंडिया में भी एक लोकल डेटा सेंटर बनाएंगे। ऑलरेडी हम लोगों ने चार लोकेशन चूज़ किया है करके इनका कहना है दोस्तों। उसमें एक गुड़गांव जमा करता है, दूसरा बैंगलोर जो कि मैं रहता हूँ उस जगह पे, तीसरा मुंबई, चौथा एक और जगह जैसे शायद दिल्ली। तो चार जगह में एक कोई जगह को हम लोग चूज़ करेंगे। ऑलरेडी हमारे समझो हम लोगों ने इस पर तैयारी कर ली है, बस ये बैन का जो भी रिजल्ट है आ जाएगा, उसके बाद हम लोग जो लोकल डेटा सेंटर है इंडिया के सारे के सारे इंडियन यूजर्स का वो इंडिया में ही बिल्ड करेंगे करके इन्होंने कहा दोस्तों। बस इनके लिए अब ये बैन हटना मायने रखता है, इसलिए हम लोग अब तक चुप है। जैसे ही बैन हट जाएगा, मतलब हम लोग ऑलरेडी सारे का सारा प्रिपेयर्ड है, बस ये बैन हट जाएगा हम लोग इसका भी डेटा सेंटर बना लेंगे करके इनका कहना है दोस्तों। तो इधर पे खत्म करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो। एक और बहुत बड़ी चीज़ है दोस्तों, मैं बोलना भूल गया आपको, जो जो डेटा टिकटॉक कलेक्ट करती है यूजर्स का, इस पे एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आई है दोस्तों। मैं नेक्स्ट वीडियो जल्द जितना जल्द हो सकता है समझो पीछे ही डाल सकता हूँ दोस्तों, इसके पीछे ही समझो दो तीन घंटे के फासले में एक और वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा, आप चाहे तो वो भी देख सकते हो। वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इतना सारा डेटा कलेक्ट कर दिया टिकटॉक, सोचा आप तक पहुंचा देता हूँ करके। तो चलो फ्रेंड्स खत्म करते हैं आज इधर हमारी वीडियो। Bye friends.